तो हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं व्लॉग यह मेरा फिर्स व्लॉग जिसवे हम गए थे हरी दवार और मैं अपने नान की गया था तो उमीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगा मेरा फिर्स व्लॉग तो लाइक सब्सक्राइब कर ले ना मेरा चैनल तो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ और आप मेरा व्लॉग इंजुआए करो तब तक तो गुट मॉर्निंग फ्रेंट्स सो आज हम जा रहे हैं रिदवार अपनी पैकिंग करके और समान गाड़ी में रखके हम निकल लिए हर दिवार के लिए जो कि यहां से है 500 किलोमेटर दूर और आज गाड़ी में ड्राइब करूँगा और यहां पे इंडिया में मेरी फर् क्योंकि मैंने कभी कार्ड ट्राइव निकी और यह है मेरा छोटा भाई जो कि थोड़ा बहुत फेमस होने के लिए है मेरे व्लॉग में यह देखो यह देखो क्या हरकते हैं पकड़ेगे अबस्तित प्राइब कर दो कि थेखो देखो क्या है मेजिए्या कर दो कि दोड़ेगे मेरे व्लॉग खिताइब कर दो दो कि दो दो कि दो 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 टूब है तो हम आदा रास्ता पार करके एक धाबे पर पहुंचें क्योंकि रास्ते में इतने ज़्यादा धाबे नहीं हैं तो हमने वहां पे चाए पी कुछ खाना पिने के लिए लिया यह था हमारा धाबा जहां पे हम रुके थे और चल दिये अगे की और और फाइनली वी रीच हरी लावार ये ईथधना संदर बना हूआ पे हैं जो की हरी दोर की एंटरइस पर ही बना हूआ है और मैंने एक पहाड़ी देखी जहां पे एक मंदिर बना हूँआ था तो मैंने गूगल पे सर्च किया तो वो मंदिर माता मंसा देवी था जो की बहुत ही उचाई पे था और लोग वहाँ पे पैदल और कई लोग तो वहाँ पे रोप वे से जा रहे थे तो हम रवाना हुए अपनी धरमशाला की और तो हमने आगे अपना स्टे और रूम लिया मंडिक बिंदगर धरमशाला में जो की हमने पहले से ही खना से बुक कर दिया था यह एक चैरिटेबल ट्रस्ट है जो की रूम प्रोवाइड करती है हमें यह रूम पढ़ गया ठारा सो में विद फूड तो हम सबसे पहले धरमशाला में आके मंदिर में माथटे का और जो की धरमशाला के अंदर ही मौजूद था और हम चले कए अपने रूम में तो यह था हमारा रूम जिसमें हमने अपना समान रखा और रेस्ट किया और चल दिया बोजनाले की और और वहां पे हमने जाके खाया अपना खाना दपहर का जो की धेसीगी से बना हुआ था और बहुत ही सुवादिच खाना था खाना खाने के बाद हम धरमशाला से बाहर रहा के आटो पकड़ा और चले गए हरकी पॉड़ी की और जब हम हरकी पॉड़ी पहुंचे तो देखा कि वहां पे तो अलग ही महाल है इतनी ज़्यादा भीड और सबी लोग यहां पे सनान कर रहे हैं शाम के टाइम कुछी टाइम में गंगा आर्थी का टाइम हो जाना था तो इसलिए हमने भी वहां पे जाके सनान किया और अपने कपड़े पहन कर वेट करना लगे गंगा आर्थी का यहां पर गंगा अर्ति का टाइमिंग शाम के साढ़ेotros पाँच शर्तियों में होता है और शाम के शाढ़े forgetting के टाइम होता है और कुछ टाइम बात गंगा अर्ति शुरू होगी ऐज्बंने मैंने नेक्स स्ट्स में डाले हुए तो आप भी दर्शन कीए तकरीबन साथ बजए गंगार तिसमा पत्त होगी और हम निकल लिए बाहर की और और अपने जोड़े बेहन कर चल दिए मार्केट में कुछ खाने पीने के लिए और कुछ शॉपिंग के लिए आपको पता ही है अगर हम कहीं भी बाहर जाएं तो शॉपिंग तो जरूरी है तो इसलिए हम चल दिए इस तुकान में और यहां पे हमने खाया स्मूस से और मीट्थे में गुलाब जामन जो कि बहुत ही टेस्टी बने हुए थे मुझे पता है आपको भी व्लॉग देखकर खाने का मन हो गया और फिर हम आगे चल दिए कुछ शॉपिंग करने के लिए फिर हमने कुछ कपड़े खरी दे और मैंने अपने लिए एक रुद्राक्ष का ब्रैसलेट खरीता और अगे मेन गेट पे दुबारा और वेट करने लगे किसी आटो के लिए और आटो पकड़ कर हम चल दिए अपनी धरम शाला की और अपनी धरम शाला पुंचके सबसे पहले हमने किया dryन और आगे अपनी धरम चाला वापिस और थोड़ा मिठा ले आए साथ में जो कि ये देख लो इसके हाथ में क्योंकि ये मिठे का बहुत कटड़ फैन है एक तरह से देखो देखो कैसे खा रहा है अकेले अकेले तो ये था आज का व्लोग उमीद है कि आपको पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर माई चैनल तेबा की मतने हैं नेक्स्ट व्लोग में थैंक यू सो मच वाचिन माई व्लोग